तो दोस्तों, जब आप किसी भी तरह का ब्लाउज़ बनाते हो तो सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत होती है उसे बोलते हैं मेज़रमेंट। तो मेरे पास एक ये तैयार ब्लाउज़ का नाप है, ये देखिए लंबाई इस ब्लाउज़ की हम तैयार रखेंगे चौदह इंच, सीने का जो तैयार नाप है वो रखेंगे दस इंच, कमर का जो तैयार नाप है वो है रखेंगे आठ, मतलब टोटल जो है कमर है बत्तीस इंच और सीना इसका जो तैयार वो है चालीस। तो हमने मैं चौथा हिस्सा यहाँ पर लिखा है, सीना दस इंच, कमर आठ इंच। बाजू की लंबाई है चार इंच और बाजू के आगे से गोलाई है तेरह इंच। पीछे का जो गला है वो तैयार होगा आठ इंच और आगे का जो गला है वो तैयार होगा छः इंच। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सिखा रहा हूँ katoriblouse की कटिंग। तो इसके लिए देखिए मेजरमेंट जो है इसको मैं रखता हूँ साइड में। सबसे पहले आप कपड़े को देखें, ये देखिए कपड़ा आपको इस प्रकार से बिछाना है। ये जो किनारी वाला हिस्सा है ये आपको रखना है उस तरफ और जो बंद वाला भाग है वो आपको रखना है अपनी तरफ। पहले हम करेंगे पीछे वाले भाग की कटिंग, उसके बाद हम करेंगे आगे वाले भाग की कटिंग। कपड़ा टोटल आपको लेना है अस्सी सेंटीमीटर। अगर किसी का साइज़ ज़्यादा बड़ा है, हैवी साइज़ का बना रहे हो तो उसमें आपका कपड़ा ज़्यादा भी लग सकता है, नब्बे सेंटीमीटर भी लग सकता है, एक मीटर भी लग सकता है। मेरे पास टोटल अस्सी सेंटीमीटर एक कपड़ा है। अब देखिए दोस्तों आपको कटिंग कैसे करनी है। सबसे पहले आपको इस तरह से कपड़े को बिछाने के बाद ये देखिए बंद वाला भाग आपको रखना है अपनी तरफ। यहाँ पर आपको एक निशान लगाना है, ये देखिए इस प्रकार से। इस निशान का मतलब ये होता है कहीं से कपड़ा अगर छोटा हो बड़ा हो तो इसको काट के बिल्कुल आप बराबर कर सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पर एक निशान लगाना है, लगभग सवा इंच या फिर डेढ़ इंच भी निशान लगा सकते हो, क्योंकि पीछे से फोल्ड करने के लिए जितना भी आप कपड़ा रखोगे एक इंच सवा इंच डेढ़ इंच उतना ही यहाँ पर निशान लगा ले। जनरली सवा या फिर डेढ़ इंच हम निशान लगाते हैं। अब दोस्तों दो निशान मैंने लगा लिए हैं। इस निशान का मतलब ये है कि इतना यहाँ पीछे से फोल्ड हो जाएगा। अब लेते हैं इसकी लंबाई। लंबाई का निशान आपको लेना है इस जगह से। लंबाई इसकी तैयार कितनी है, चौदह। तो ये देखिए इस जगह से आपको निशान लगाना है, चौदह की जगह लगाना है साढ़े चौदह पे, आधा इंच आपको एक्स्ट्रा लगाकर चलना है। अब आधा इंच एक्स्ट्रा मैंने इसलिए लिया है क्योंकि दोस्तों जब हम इसके तीरे की सिलाई लगाते हैं ना तो आधा इंच मार्जिन में चला जाएगा, तो लंबाई तैयार रह जाएगी आपकी फिक्स चौदह इंच। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे अब इसका तीरा कितना रखना है। जनरली दोस्तों क्या होता है, दो तरीके होते हैं, मतलब दो तरीके के ब्लाउज बनते हैं। एक तो होता है डीप गले का, एक होता है नॉर्मल गले का। नॉर्मल गला होता है आपका जिसमें बहुत छोटा गला होता है, जैसे दो इंच तीन इंच चार इंच, ठीक है, उसका अलग मेथड होता है। लेकिन ब्लाउज में ज़्यादातर लेडीज़ डीप गला ही पहनना पसंद करती हैं। इसका पीछे से गला आठ इंच है। जब आप कोई ऐसा गला बनाते हो जिसका पीछे से गला छः इंच सात इंच आठ इंच नौ इंच हो, तो बिल्कुल सिंपल फार्मूला, आपको जो तीरा रखना होता है वो रखना होता है आपको छः इंच। ये देखिए, तो छः इंच में तीरे पे निशान लगा रहा हूँ, ये देखिए। अब ये जो मैंने छः इंच पे निशान लगाया दोस्तों, इस निशान को आपने बिल्कुल सीधा नीचे लेकर जाना है इस तरह से। बस यहाँ पर आपको एक फार्मूला याद रखना है जो अभी मैं आपको बता चुका हूँ। अगर पीछे से गला डीप है तो आप जो उसका जो तीरा होता है ना ये वाला, ये आपको रखना है छः इंच, और इसका जो आर्म होल होता है, आर्म होल आपको आधा इंच बढ़ाकर लेकर लेना है। तो छः इसका तीरा लिया मैंने और आर्म होल आपको लेना है साढ़े छः। ये देखिए, तो साढ़े छः पे आपको सीधा इस प्रकार से निशान लगा लेना है।
बहुत ही सिंपल ये फार्मूला होता है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके सीने की। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि सीने का जो तैयार नाप है वो है दस इंच, तो इस जगह से आपको दस इंच पर निशान लगाना है, ठीक है। ये इसका बिल्कुल फिक्स सीने का नाप है। और इसके बाद आते हैं नीचे कमर पे। कमर दोस्तों इसकी जो तैयार है वो है बत्तीस, तो बत्तीस का जैसा मैंने आपको बता दिया कि मैंने चौथा हिस्सा ले रहा हूँ, तो बत्तीस का आधा सोलह और सोलह का आठ, ये आठ चौक बत्तीस। इसी प्रकार से तैयार इसका जो सीना है वो चालीस है, तो चालीस का चौथा हिस्सा मैंने कर लिया दस इंच। तो ये होगी इसकी कमर, ये होगा सीना। लेकिन दोस्तों पीछे वाला जो भाग होता है इसमें हमेशा दो प्लेट डलती हैं, तो प्लेट डालने के लिए आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्जिन लेना होगा, वो लेना होगा डेढ़ इंच का। ये देखिए इस प्रकार से पीछे प्लेट लगाने के लिए मैंने डेढ़ इंच का मार्जिन ले लिया है। अब इस निशान को और इस निशान को आपस में आपको मिला लेना है। तो ये हो गई हमारी फिटिंग की सिलाई। इस निशान पे आपकी फिटिंग की सिलाई आ जाएगी। और ये जो डेढ़ इंच का जो मार्जिन मैंने लिया है वो प्लेट आपकी यहाँ पर लगी, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक निशान लगाना है और यहाँ से जो दूरी रखनी है वो रखनी है आपको डेढ़ इंच, ये देखिए। और यहाँ से घुमाव देते हुए आपको आना नीचे और इसमें मिलाते हुए इस निशान को आपको लेकर जाना है कहाँ, यहाँ पर, ठीक है। और अब दोस्तों क्या करना है, इस निशान पे तो फिटिंग की आपकी सिलाई आ जाएगी। इसके अलावा आपको यहाँ से एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है दो इंच। ये देखिए हम जनरली दो इंच के करीब मार्जिन एक्स्ट्रा रखते हैं। मान लो कभी किसी को ब्लाउज लूज़ करना हो तो मार्जिन होगा तो आसानी से लूज़ हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो पीछे वाला भाग है इसमें मैंने मार्किंग कर ली है। अब इसकी मैं करता हूँ कटिंग। तो दोस्तों पीछे वाले भाग की कटिंग करने के बाद अब आपको जिस प्रकार से यहाँ पर मार्क आपने लगाए हैं सेम इसी प्रकार से अब इसके जो फ्रंट वाला पार्ट है उसमें आपको मार्क लगाने हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको इस ब्लाउज को इस प्रकार से सीधा कर लेना है। ये देखिए, यानी कि कपड़े को इस प्रकार से जैसे ये रखा था ना, अब ये जो किनारे वाले हिस्से हैं इनको आपने अपनी तरफ इस प्रकार से रख लेना है और इस ब्लाउज को रखते हैं थोड़ी देर साइड में। अब दोबारा से इसमें हम मार्क लगाएंगे, जैसा भी मैंने मार्क लगाए थे उसी प्रकार से इसमें मार्क लगाने हैं। मार्क लगाते समय आपको क्या ध्यान रखना है, ये देखिए। अब यहाँ पर कुछ भी एक्स्ट्रा मैंने कपड़ा नहीं लिया था, ये इसको ऐसे कैसे मैं रखना रखूँगा यहाँ पर। बस आप इसमें एक चीज़ ध्यान रखें, ये देखिए अब जब जब मैं फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करूँगा ना तो ये देखिए आधा इंच इधर मैंने कपड़ा एक्स्ट्रा रखा है। ये देखिए ये आधा इंच जो कपड़ा मैं एक्स्ट्रा रख रहा हूँ दोस्तों, ये पता किस लिए रख रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों आगे इसमें लगेंगे हुक, और जब हम आगे वाले हिस्से में हुक लगाते हैं तो हुक के लिए आई की जो पट्टी होती है, हुक आई की पट्टी होती है, उसमें आधा इंच मार्जिन चला जाता है। तो इसलिए आपको आगे की तरफ आधा इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है, जैसे यहाँ पे मैंने रख लिया है। अब क्या करना है आपको, एक निशान इधर लगा लेते हैं सीधा, ठीक है, और एक निशान इसके साथ ही आपको यहाँ पे लगा लेना है, ये देखें, ठीक है, और एक निशान इधर लगा लेते हैं, ठीक है। हालांकि इस निशान को आप इस तरीके से भी लगा सकते हो, ये देखिए। अब जब मैंने बैक वाले पार्ट की कटिंग करी थी तो मैंने टोटल लंबाई क्या ली थी, टोटल लंबाई ली थी मैंने, ये देखिए ये लंबाई का निशान है, ठीक है, इस जगह से निशान लगा रहा हूँ मैं। टोटल ब्लाउज की लंबाई कितनी है, चौदह। लेकिन जब मैंने पीछे वाले पल्ले की कटिंग करी थी मैंने कितना लिया था, साढ़े चौदह। लेकिन जब आप आगे वाले पार्ट की कटिंग करोगे तो आपको आधा इंच और बढ़ा लेना है, तो इसमें एक निशान लगेगा आपका पंद्रह इंच पर। तो ये देखिए पंद्रह इंच पर सीधा निशान लगाएंगे। अभी आधा इंच मैंने क्यों बढ़ाया दोस्तों, इसका भी मैं आपको बताता हूँ। पहले निशान लगा लेता हूँ मैं इस प्रकार से, ठीक है, ये मैंने निशान लगा लिया। और नीचे से फोल्ड करने के लिए एक्स्ट्रा इसमें कपड़ा रखेंगे। मैं आपको दोबारा रिपीट कर देता हूँ। जब मैंने पीछे वाले पार्ट की कटिंग करी थी, ये देखिए, तो मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तक लंबाई लगी है साढ़े चौदह, जिसमें क्या है आधा इंच ऊपर मार्जिन में चला जाएगा, बचेगा कितना, चौदह इंच। लेकिन जब आप फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करोगे तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो लंबाई है आपको आधा इंच एक्स्ट्रा और ले लेनी है। आधा इंच एक्स्ट्रा जो और लिए, इसके पीछे कारण क्या है दोस्तों, अभी मैं आपको बताता हूँ। पहले इसमें मैं मार्किंग कर लेता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर जो आपको मार्किंग करनी है किस प्रकार से करनी है, ये जो निशान है इस निशान से आपको दस इंच पे पहले एक निशान लगाना है। ये दस इंच पे निशान हो गया फिटिंग का। और इसी प्रकार से कमर पर आते हैं, कमर इसकी बत्तीस है, तो ये देखिए आठ चौक बत्तीस, ठीक है, यहाँ पे आपको निशान लगाना है। अब आपको क्या करना है, जब पीछे वाले पार्ट की हम कटिंग करते हैं तो यहाँ पर डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेते हैं, लेकिन जब आप आगे वाले हिस्से की कटिंग करते हो तो यहाँ पर आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा नहीं लेना। अब इस निशान को और इस निशान को आपस में आपको इस प्रकार से मिलाना है, देखें, ठीक है। और इसी प्रकार से इधर से भी एक निशान लगा लें। इतनी मार्किंग करने के बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, अब हमें इसमें निकालनी है बेल्ट। तो बेल्ट का बिल्कुल सिंपल फार्मूला क्या है, इसके लिए आपको देखिए इस जगह से ये जो लंबाई का निशान है यहाँ से आपको दो इंच पे एक निशान लगाना है और इधर आपको लगाना है तीन इंच पे निशान। और अब आपको उठानी है शेप पट्टी। ये देखिए शेप पट्टी की शेप आराम से यूँ बन रही है, तो इस शेप पट्टी को आपने इस प्रकार से रखना है। ये देखिए ये आपकी निकल जाएगी इस प्रकार से बेल्ट। बेल्ट का निशान ऑलरेडी यहाँ पर लग चुका है। अब इसमें लगाएंगे हम गले का निशान। तो गला दोस्तों आपको किस प्रकार से नापना है, गले की जो टोटल आगे से जो तैयार इसका जो नाप है वो है साढ़े छः इंच। तो साढ़े छः की जगह कितना लेंगे, सात इंच लेंगे, क्योंकि आधा इंच ऊपर चला जाएगा इसमें सिलाई में, तो साढ़े छः गला आपका तैयार हो जाएगा। यहाँ से आपको गले की चौड़ाई रखनी है, आप अपनी सुविधा के अनुसार जितना भी गला कोई पहनना पसंद करता है रख सकता है। जनरली जो गला आगे से बनता है वो पौने तीन या फिर ढाई इंच बनता है। तो ये देखिए मैं पौने तीन पे निशान लगाऊंगा, ये पौने तीन पे मैंने निशान लगा दिया। यहाँ पे बना लेंगे एक सांचा।
यहाँ पर इस प्रकार से गले की गोलाई करेंगे। ये आगे वाले गले पे मैंने निशान लगा लिया। अब दोस्तों एक चीज़ और मैं यहाँ पर क्लियर करता हूँ, ये देखिए ये पीछे वाला हिस्सा है और पीछे वाले हिस्से के अनुसार ही मैंने यहाँ पर ये निशान लगाया है। अब आपको क्या करना है, पीछे वाले हिस्से की जब हम कटिंग करते हैं तो यहाँ से डेढ़ इंच की दूरी रखते हैं। ये वाली जो दूरी थी डेढ़ इंच थी, लेकिन जब आगे वाले हिस्से की कटिंग करेंगे तो इसको थोड़ा सा आपने अंदर की तरफ कटिंग करना है इस प्रकार से। ये देखिए इसको बोलते हैं फ्रंट आर्म होल की कटिंग, यानी कि आगे वाले हिस्से की जो कटिंग है पीछे वाले हिस्से से थोड़ी सी अंदर की तरफ एक्स्ट्रा होती है। अब इतना निशान लगाने के बाद अब इसमें जो मेन काम बचा है दोस्तों वो बची इसकी कटोरी। कटोरी की आपको मार्किंग कैसे करनी है, गले का निशान लगा लिया है, ये इसका हो चुका है आर्म होल। तो देखिए इस जगह से ये जो गले का निशान लगा है यहाँ से आपको एक निशान लगाना है, कितनी ऊपर, एक इंच ऊपर। ये एक इंच ऊपर निशान लगाया, ये इसका आर्म होल है। आर्म होल से आपको एक निशान लगाना है यहाँ पर ढाई इंच, ये देखिए ढाई इंच पर निशान लगेगा एक। इन दोनों निशानों को आपस में मिलाएंगे इस प्रकार से और इन दोनों निशानों को मिलाने के बाद इसे आपको नीचे लेकर जाना है। अब नीचे लेकर आने के लिए सिंपल फार्मूला, बिल्कुल इजी फार्मूला है, किसी भी साइज के ब्लाउज में इस फार्मूले को आप यूज़ कर सकते हो। ये जो निशान है ना ये वाला, ठीक है, यहाँ पर आपको इंची टेप रखना है और अंदर की तरफ तीन इंच पे एक निशान लगाना है। और ये देखिए इस प्रकार से इसको लाते हुए इस तीन इंच वाले निशान में आपको इस प्रकार से मिलाना है। बस ये आपको काम करना है और आपका जो कटोरी का जो निशान है लग चुका है। अब पहले इसकी मैं कटिंग करता हूँ, फिर कटिंग करने के बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। ये देखिए तो दोस्तों अब आप देखें ध्यान से, ये इसका पीछे वाला पल्ला है और ये है इसका आगे का पल्ला। ये इसकी कटोरी हो गई, ठीक है, ये इसकी हो गई बेल्ट। अब दोस्तों जो सबसे बड़ा जो काम होता है katoriblouse में वो ये होता है कि जो ये कटोरी होती है ना, ये इस कटोरी को हम यूज़ नहीं करते। अब इस कटोरी के आधार पर ही हम इसकी जो मेन कटोरी जो इसके अंदर एडजस्ट होगी उसकी हम कटिंग करेंगे। तो किस प्रकार से कटिंग करनी है ये देखिए। अब आपको सिर्फ इस कटोरी को उठाना है जो यहाँ से निकली है। तो इस कटोरी को आपने किस प्रकार से कट करना है ये देखें। इस कटोरी को हम रखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर थोड़ा निशान बन रहा है तो इसको मैं इस प्रकार से कर लेता हूँ ताकि निशान आपको ना इरिटेट करे। ये देखिए इस कटोरी को मैंने रख लिया यहाँ पर, ठीक है। अब इस कटोरी के आधार पर बड़ी कटोरी कटेगी, वो इसके अंदर एडजस्ट होगी। आपको इस कटोरी को यूज़ नहीं करना, ये केवल आपको जो निकलता ना हिस्सा वाला, इस हिस्से में अभी क्या होता है दोस्तों, अगर आप इस कटोरी को इस प्रकार से यूज़ करके प्लेट लगा के बना दोगे तो आपका ब्लाउज नहीं बनेगा। अब देखिए इसको कटोरी को ऐसे कैसे सीधा रखना है, यहाँ से आपको इस प्रकार से निशान लगाना है राउंड में। ये जो गले की शेप है ना ये वाली, इस प्रकार से राउंड में निशान लगाना है। थोड़ा सा ऊपर लेके जाएं, और यहाँ से यहाँ से आपको क्या करना है, आधा इंच का मार्जिन लेते हुए ना इस प्रकार से थोड़ा नीचे आना है, ठीक है। और इसी प्रकार से इस निशान को थोड़ा नीचे लेकर आना है। लेकिन ये निशान नीचे कब लेकर आना है, पहले हम नीचे का इसमें काम करेंगे। कैसे, ये देखिए टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक देखें कितना ही ये है टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक। ये देखिए ये जो कटोरी ना यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारी सवा छः इंच की है। तो सवा छः का आधा कितना होता है, तीन पॉइंट एक। तो बिल्कुल सेंटर में आपको एक निशान लगाना है। ये देखिए इस निशान को कहाँ तक लेकर आना है आपने, नीचे आना है डेढ़ इंच पर, ठीक है। ये डेढ़ इंच पर निशान लगा दिया। अब आपको क्या करना है, इधर से इधर से आपको जाना है बढ़ते हुए। कितना बढ़ाना है आपको, इधर से आपको बढ़ना है डेढ़ इंच। ये डेढ़ इंच बढ़ा दिया। इसी प्रकार से इधर आपको डेढ़ इंच बढ़ाना है। ये देखिए अब आपको उठाना क्या है, अब आपको उठाना है एक छोटा स्केल। अब ये जो बढ़ाया हुआ निशान है ना डेढ़ इंच का, इसको इस प्रकार से रखना है सेंटर में इधर, और इसको रखना है इधर, इस प्रकार देखें। अब इधर से बिल्कुल बराबर रखते हुए इसको यूं मिलाएंगे और ये जो निशान मैंने लगाया था ना ये वाला, यहाँ से आधा इंच लेना है और नीचे आपको इसको बढ़ाते हुए जाना है इस प्रकार से देखें। तो अब देखें दोस्तों कहाँ ये छोटी सी कटोरी थी और कहाँ इस कटोरी के ज़रिए हमने जो बड़ी कटोरी उसको एडजस्ट कर लिया है। इसमें बस थोड़ी सी आपको सावधानी रखनी जो कि मैंने आपको बता दी है। इधर से आपको बढ़ाना है डेढ़ इंच, इधर सेंटर में रख लें पहले इसको सेंटर में, ये इस प्रकार से, ठीक है। इधर से डेढ़ इंच बढ़ा दिया, डेढ़ इंच इधर से बढ़ा दिया, डेढ़ इंच आपको नीचे बढ़ाना है और इधर से आधा इंच लेते हुए बाद में इधर जाके मिलाना है, इसको बिल्कुल सीधा इस प्रकार से मिला लेना है। अब दोस्तों इसकी मैं पहले कटिंग करता हूँ, फिर कटिंग करने के बाद आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो दोस्तों अब देखिए मैं आपको बताता हूँ ये इस कटोरी को कैसे एडजस्ट करना है। ये देखिए अब ये जो कटोरी थी ना ये वाली, अब ये कटोरी इसके साथ इस प्रकार से सिलेगी, इस प्रकार से, ठीक है। और इसकी जो बेल्ट थी, अब ये जो बेल्ट है ना ये इसके नीचे लगेगी, लेकिन उसके लिए पहले आपको क्या करना है, इसमें आपको प्लेटों के मार्क करने हैं। तो प्लेटों के मार्क आपको कैसे करने हैं, यहाँ से आपको सीधा एक निशान लगाना है, ये देखिए इस प्रकार से तीन इंच पर। इसी प्रकार से इधर निशान लगा लें सीधा तीन इंच पर। और इसके लिए आपको जो प्लेट लगानी किस प्रकार से, देखिए डेढ़ इंच इधर निशान लगाना है, एक एक डेढ़ इंच का निशान आपको इधर लगाना है, यानी कि ये कट लगाना है। अब ये दो कट है ना दोस्तों, इस प्रकार से देखिए इस कट को आपने पकड़ते हुए जब यहाँ पर प्लेट लगाओगे ना आप इस प्रकार से, तो ये आपका जो लुक कुछ इस प्रकार से नजर आएगा। देखिए ये इधर से एक प्लेट लगा देंगे। प्लेट लगाने के बाद जब इस कटोरी को मैं यहाँ पर लगाऊंगा और उसके बाद ये जो हमारी बेल्ट है इसके साथ आसानी के साथ अटैच हो जाएगी इस प्रकार से देखें, बिल्कुल इसके साथ ये बराबर आएगी। वो सब कुछ मैं आपको बाद में बताऊंगा जब इसकी मैं आपको सिलाई लगा के दिखाऊंगा। फिलहाल देखिए कटोरी कट चुकी है, ये इसकी बेल्ट हो चुकी है, ये इसका पीछे का हिस्सा है। अब मैं आपको बताता हूँ इसकी बाजू की कटिंग आपको कैसे करनी है। बाजू की कटिंग बिल्कुल आसान है। ये देखें इसको कपड़े को आपने इस प्रकार से रखा है, डबल फोल्ड कर दें इसको।
सीधा एक निशान लगाएं। एक निशान आपको लगाना है डाउन पे तीन इंच पे। बाजू की लंबाई है कितनी, चार, ठीक है, ये चार इंच का निशान लगा दिया मैंने। और आगे फोल्ड करने के लिए एक इंच डेढ़ इंच जितना चाहो रख सकते हो। बाजू की गोलाई है तेरह इंच, तेरह का आधा कितना होता है, साढ़े छः, ये साढ़े छः पे निशान लगा दिया मैंने। अब आपको क्या करना है, यहाँ से घुमाव देना है और नीचे जो तीन इंच पे ये जो मैंने निशान लगाया था इसमें ला के आपको इसे मिला लेना है। लेकिन कितना मिलाना है, कैसे मिलाना है, ये देखिए। इसके लिए बिल्कुल सिंपल फार्मूला मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये देखें, आपको क्या करना है, आपको सिर्फ फ्रंट और बैक ये दोनों पल्ले उठा लेने हैं। फ्रंट और बैक दोनों पल्ले उठाए, इसको यहाँ से बिल्कुल बराबर पकड़ा, यहाँ पे रखा और देख लीजिए कहाँ पर आ रहा है। ये इसका जो फिटिंग का जो निशान आ रहा है वो इस जगह पर आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से इसको जाके इसमें मिला देंगे और ये हो गया हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन। तो इस प्रकार से बाजू में ज़्यादा गणित लगाने की जरूरत नहीं है, बहुत आसान तरीके से बाजू की कटिंग हो जाती है। जिस प्रकार से हम फ्रंट वाले पार्ट में आर्म होल की कटिंग करते हैं, उसी तरह से इसके बाजू में भी फ्रंट वाले पार्ट में आपको आर्म होल की कटिंग करनी होती है। तो दोस्तों बाजू कट चुकी है और ये इसकी कटोरी हो चुकी है। अब इसका जो पीछे का पार्ट है इसको देखिए, यहाँ पे मैंने निशान लगा रहा हूँ, इसका मतलब ये है कि इतना ये पीछे से फोल्ड होगा। पीछे इसमें हम प्लेट की मार्किंग कर लेते हैं पहले। तो पीछे जो प्लेट की मार्किंग होगी बिल्कुल सिंपल है, यहाँ से आपको साढ़े दस पे एक निशान लगाना है। इधर से जो दूरी रखनी है वो रखनी है आपको चार इंच, सीधा निशान लगाएं इस प्रकार से, ठीक है। ये जो दूरी है आपकी डेढ़ इंच होनी चाहिए। तो इस प्रकार से ये हो गई मेरी पीछे की प्लेट, जो कि बहुत आसान है और काफ़ी वीडियोस में मैं बता चुका हूँ। इसी प्रकार से इधर भी आपको निशान लगा लेना है, कोई मुश्किल काम नहीं है प्लेट लगाने का। पीछे के गले की कटिंग कर लेते हैं। पीछे के गला आठ है तो आठ की जगह साढ़े आठ पे निशान लगाएंगे। यहाँ से दूरी रखेंगे हम पौने तीन इंच और यहाँ से कर देंगे गोलाई। दोस्तों मेन जो चीज़ थी ना आज की वीडियो की, वो है कटोरी वाले ब्लाउज की कटिंग कैसे की जाती है। अब कटिंग तो मैंने कर ली है, अब इसको जो सिलने का तरीका है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको ये देखिए, ये जो मैंने निशान लगाया ना प्लेट्स के, ये वाले, इन प्लेटों को आपस में इस प्रकार से आपने पकड़ना है, ठीक है। इसको बहुत आसान तरीके से इसको पकड़ते हुए यहाँ से सीधी सिलाई लगा लेनी है। तो इसमें पहले मैं सिलाई लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कैसे इसको अटैच करना है। तो दोस्तों जब आप इस प्रकार से एक ही प्लेट लगानी होती है, ये देखिए इस प्रकार से आपका जो पफ है ना बहुत शानदार बन जाता है। अब दोनों ही तरफ मैंने ये जो इस प्रकार से प्लेट्स लगा ली हैं, आप देख सकते हो दोनों का पफ बन चुका है। अब पफ बनाने के बाद आपको उठाना है ये वाला पल्ला, ये देखिए इस प्रकार से उठाएंगे इसको ये देखिए, अब आपको क्या करना है, इस प्रकार से इसको रख लिया सीधा। अब एक जो पल्ला है वो इधर लग जाएगा, यानी एक कटोरी इधर लग जाएगी और एक कटोरी आपकी इधर लग जाएगी। अब इस कटोरी को लगाना बहुत आसान है। इस प्रकार से देखिए, इस कटोरी को उठाया मैंने, ठीक है, और यहाँ से हम सिलाई की स्टार्टिंग करेंगे नीचे से, बिल्कुल बराबर रखते हुए। धीरे धीरे आपको गोलाई में सिलाई लगानी है। कपड़ा कोई सा भी आपको नहीं खींचना, ना ऊपर का ना ही नीचे का। दोस्तों ये देखें, इस प्रकार से ये देखिए एक तरफ की जो कटोरी वो मैंने लगा ली है, आप देख सकते हो ये हमारा पफ हो चुका है। अब इसी तरह से आपको इधर की कटोरी भी लगा लेनी है। तो दोस्तों दोनों तरफ की कटोरी तो मैंने अटैच कर ली है। कटोरी को अटैच करने के बाद अभी देखिए बेल्ट, एक बेल्ट आपकी इधर लग जाएगी और एक बेल्ट जो है आपकी वो इस तरफ आसानी से लग जाएगी। और इसे लगाना बहुत आसान है। ये देखिए मैं आपको बताता हूँ कैसे लगेगा। इस बेल्ट को लगाना है आपने इस प्रकार से, यहाँ से सिलाई की स्टार्टिंग होगी, आधा इंच का मार्जिन लेना है। यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, ये ये देखिए जो नीचे का मार्जिन है ना, ये वाला, इस मार्जिन को आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है। इसको सीधा नहीं रखना, सीधा रखोगे तो खिंचाव आएगा। इसको जैसे हम बाजू लगाते समय अंदर फोल्ड कर देते हैं ना, बिल्कुल इस प्रकार से फोल्ड कर देना है। ये देखिए अब मैं इसमें आपको सिलाई लगा के दिखाता हूँ। तो दोस्तों सिलाई मैंने लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद अब आप ये देखिए इसका जो पफ है परफेक्ट बन चुका है। और रही बात ये मार्जिन देखिए इस प्रकार से ऊपर करा है मैंने, इसमें कोई भी खिंचाव नहीं आएगा। अगर इस मार्जिन को मैं सीधा रखता तो यहाँ पर खिंचाव आता। मार्जिन को सारे को ऊपर कर लेना है और इसी प्रकार से आपको जो दूसरी कटोरी है उसको भी अटैच करना है। तो दोस्तों ये देखिए कटोरी मैंने लगा ली है। कटोरी लगाने के बाद नीचे की जो बेल्ट है, बेल्ट को भी मैंने इसके बिल्कुल बराबर जोड़ लिया है और बहुत शानदार इसका पफ बन चुका है। तो दोस्तों आज की वीडियो, वीडियो जो है मैं यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं पूरा ब्लाउज़ बना के आपको दिखाता हूँ तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। आज की वीडियो में जो मेन मकसद था वो ये था कि katoriblouse की कटिंग कैसे की जाती है और कटोरी को कैसे अटैच किया जाता है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.